Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ जशन की hair care routine शेयर करने लगी हूँ। जशन के बाल इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, हेल्दी हैं, तो आज मैं बिल्कुल ऑनेस्ट उसकी Hair Care routine आपके साथ शेयर करूँगी। आप इसे Summer routine भी कह सकते हैं, मानसून Hair Care routine भी कह सकते हैं। तो गाइज़, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे, अगर ये वीडियो आपकी, आपके लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल होती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक ज़रूर कर दे और वीडियो को, वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़, बिना टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, हमने जशन को करवाया है हेयर वॉश और आफ्टर हेयर वॉश आप देख सकते हैं उसके बाल बिल्कुल सूख चुके हैं, बिल्कुल ड्राई हो गए हैं। उसके बाल इतने ज़्यादा लंबे हैं, स्ट्रॉन्ग है, हेल्दी हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम उसको बिल्कुल भी नहीं है। तो आज की वीडियो में ना मैं आपके साथ बिल्कुल ऑनेस्ट रूटीन, उसकी Hair Care routine आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि असलियत में मैं उसके बालों का कैसे ध्यान रखती हूँ, उसके बाल इतने लंबे स्ट्रॉन्ग कैसे बने हैं। अभी उसकी एज बहुत ज़्यादा कम है और इतनी कम एज में ही उसके बालों की जो ग्रोथ है ना वो इतनी ज़्यादा अच्छी है। उसके बाल इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, हेयर फॉल की प्रॉब्लम उससे बिल्कुल भी नहीं है, इतने हैवी उसके बाल हैं। तो गाइज़, ऑयलिंग के लिए मैं मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रही हूँ, सरसों का तेल। बचपन से ही मैं जशन के बालों में सरसों का तेल लगाती हूँ। इस तरह आप देख सकते हैं एक छोटे से कंटेनर में मैंने ये ऑयल डाला है, तो पूरा ही ये ऑयल उसके बालों में लग जाता है क्योंकि उसके बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा लंबी है तो सारा तेल लग जाता है। काफ़ी अच्छी हैवी हेयर ऑयलिंग मैं उसके बालों में करती हूँ। मस्टर्ड ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। अगर आप इसका रेगुलर यूज़ करेंगे ना तो आपके बालों में किसी भी तरह की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। ना तो आपको स्कैल्प इन्फेक्शन होगी, ना तो आपको डेंड्रफ की प्रॉब्लम होगी, ना ईचिंग की प्रॉब्लम होगी और आपकी हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी ठीक होगी। आप इस ऑयल को यूज़ करके देखिए। दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन, एक महीना यूज़ करने से कुछ भी नहीं होगा। आपको इसका रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा। कम से कम साल, दो साल, तीन साल इसका रेगुलर यूज़ कीजिए। आपके बालों की लुक चेंज हो जाएगी, आपके बाल इतने हेल्दी स्ट्रॉन्ग हो जाएंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाएगी सिर्फ ये वाला ऑयल यूज़ करने से। मैंने इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड नहीं किया है। हमेशा हर टाइम आपको अपने किचन में ये वाला ऑयल अवेलेबल मिलेगा, आपको मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई एक्स्ट्रा पैसा खर्चने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आप अच्छा वाला शैम्पू यूज़ कीजिए। अगर आप मेरी रिकमेंडेशन पर यूज़ करना चाहते हैं तो मैं आपको बोलूँगी आयुर हर्बल शैम्पू का यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा वाला शैम्पू है, हर्बल शैम्पू है। कंडीशनर भी आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है।
जशन की एज अभी जस्ट टेन ईयर्स है, सिर्फ दस साल का है और आप उसके बाल काफ़ी टाइम से, दो तीन सालों से आप उसके बाल देख रहे हैं कि उसके बालों की ग्रोथ कितनी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रही है, लेंथ कितनी इंक्रीज़ हो रही है, उसके बाल कितने ज़्यादा सुंदर हैं, हेल्दी हैं, स्ट्रॉन्ग हैं। अगर मैं उसकी ब्रेड बनाती हूँ ना तो इसकी इतनी हैवी ब्रेड होती है। अगर मैं ऑयली हेयर में ब्रेड बनाती हूँ ना तब भी उसकी ब्रेड इतनी ज़्यादा हैवी होती है कि ब्रेड बनानी मुश्किल हो जाती है, टेंगल्स रिमूव करने मुश्किल हो जाते हैं। बट जितने मर्जी मैं टेंगल्स रिमूव कर लूँ उसे हेयर फॉल की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं है, बाल उसके बिल्कुल नहीं झड़ते हैं, सिर्फ और सिर्फ सरसों के तेल का यूज़ करने से। क्योंकि मैं पिछले काफ़ी सालों से ये वाला तेल यूज़ कर रही हूँ, उसके बालों स्कैल्प लेंथ पर अच्छी तरह से मैं मसाज करती हूँ। वीक में दो बार मैं जशन को हेयर वॉश करवाती हूँ, बाल उसके गंदे मैं बिल्कुल भी नहीं रखती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि उसके बाल इतने लंबे हैं, फिर भी मैं उसकी बहुत अच्छी आ, मतलब ना जो बालों की केयर है ना मैं उसकी बहुत अच्छी करती हूँ। उसके बाल मेरे हाथों में है तो मैं उसके बालों की बहुत अच्छी केयर करती हूँ। तो अगर आप अपने बालों की खुद से भी केयर करेंगे तो और भी अच्छी तरह से आप अपने बालों की केयर कर सकते हैं, क्योंकि जशन अभी छोटा है तो उसे इतनी समझ नहीं है कि टेंगल्स कैसे रिमूव करने हैं या फिर ब्रेड बनाकर रखनी है। पूरी केयर उसके बालों की मैं ही करती हूँ। अगर आप टीनेजर हैं फिर भी आप अपने बालों की बहुत अच्छी केयर कर सकते हैं सिर्फ सरसों के तेल का यूज़ करके। तो देखिए अच्छी तरह से ऑयलिंग मैंने कर ली है, उसके स्कैल्प पर, लेंथ पर अच्छी तरह से मैंने ऑयल लगाया है, मसाज की है। अब मुझे टेंगल्स रिमूव करने हैं। टेंगल्स रिमूव करने के लिए आप देख सकते हैं मैंने मोटी वाली कॉम का यूज़ किया है, क्योंकि ना इस कॉम का कॉम से एक तो टेंगल्स अच्छी तरह से सारे रिमूव हो जाते हैं और ना बिल्कुल भी बाल झड़ते नहीं हैं। तो गाइज़ मैंने जशन की अच्छी तरह से सारे टेंगल्स को रिमूव कर दिया है। अब मुझे उसका जूड़ा करना है। जैसे कि आपको पता है कि वो एक सिख बॉय है तो मैं उसका जूड़ा करके रखती हूँ, ब्रेड बनाकर रखती हूँ। पूरा वीक उसके बाल अच्छी तरह से कवर रहते हैं, जिस वजह से भी उसके बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। हमेशा मैं ब्रेड बनाकर रखती हूँ, ओपन उसके बालों को मैंने कभी भी नहीं रखा है। तो अगर आप भी अपने बालों को बालों को लंबा बनाना चाहते हैं, घना बनाना चाहते हैं, मजबूत बनाना चाहते हैं, तो एक तो आपको सरसों के तेल का यूज़ करना है, हफ्ते में दो बार हेयर वॉश करना है, ऑयलिंग अच्छी तरह से करनी है और ब्रेड बनाकर रखनी है। खुले बाल बिल्कुल भी नहीं रखने हैं, ड्राई बाल बिल्कुल नहीं रखने हैं। अगर बस ये दो तीन बातों का भी आप ध्यान रखेंगे ना तो बिना कोई पैसा खर्चे आप अपने बालों की बहुत अच्छी केयर कर सकते हैं। आपके बाल इतने ज़्यादा लंबे हो जाएंगे कि आप खुद हैरान हो हो जाएंगे कि बिना कोई पैसा खर्चे हमारे बालों बाल इतने ज़्यादा सुंदर हो गए हैं। तो बिल्कुल ऑनेस्ट बिल्कुल ऑनेस्ट Hair Care routine मैंने आपके साथ शेयर की है। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और हो सके तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी कर देना। हो सके हो सकता है किसी ना किसी के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो जाए। तो चलिए गाइज़ अब मैं मिलूँगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye.